बिहार पंचायत चुनाव को लेकर लगातार जो चर्चाएँ चल रही थी, उसके बीच जो बड़ी खबर निकल कर आई है कि अगस्त से लेकर नवंबर के बीच जो बिहार पंचायत चुनाव हैं वो कराए जा सकते हैं। राज्य निर्वाचन आयोग के जो सूत्र हैं उनसे मिली जानकारी के मुताबिक तीन अगस्त से जो प्रक्रिया है चुनाव का वो शुरू किया जा सकता है। बात की जाए तो निर्वाचन आयोग ने तमाम जो ज़िले हैं उनके डीएम के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से चर्चा की और निर्देश दे दिया है कि पंचायत चुनाव को लेकर जो तैयारियाँ हैं उसमें डीएम जुट जाएँ। बिहार में पंचायत चुनाव की शुरुआत तीन अगस्त से हो सकती है। राज्य निर्वाचन आयोग के सूत्रों से ये बड़ी खबर मिल रही है। तीन अगस्त से लेकर तीन नवंबर तक दस चरणों में पंचायत चुनाव कराया जा सकता है। वहीं बात की जाए तो राज्य निर्वाचन आयोग के सूत्र बता रहे हैं कि तीन अगस्त को पंचायत चुनाव की अधिसूचना जारी होने के साथ ही पहले चरण के मतदान के चुनावी प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। इसी दिन से नामांकन भी शुरू किया जाएगा। पहले चरण की वोटिंग 27 अगस्त को हो सकती है। निर्वाचन आयोग के सूत्रों के मुताबिक आखिरी चरण की वोटिंग 31 नवंबर को हो सकती है। आखिरी यानी दसवें चरण के चुनाव की काउंटिंग दो और तीन नवंबर को हो सकती है और उसी दिन चुनावी प्रक्रिया संपन्न हो जाएगी। वैसे राज्य निर्वाचन आयोग ने इस चुनावी कार्यक्रम की पुष्टि नहीं की है। आयोग ने पंचायत चुनाव की तारीख को लेकर फिलहाल कुछ भी बोलने से इनकार कर दिया है, लेकिन सूत्र बताते हैं कि तैयारी यही है कि तीन अगस्त से चुनावी प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। फिलहाल राज्य निर्वाचन आयोग ने सभी जिलों से रिपोर्ट मांगी है। उनके रिपोर्ट आने के बाद आयोग द्वारा तय किए गए चुनावी शेड्यूल को राज्य सरकार की मंजूरी के लिए भेजा जाएगा और आधिकारिक तौर पर चुनाव की तारीखों का ऐलान किया जाएगा। राज्य निर्वाचन आयोग के सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक दस चरणों का पंचायत चुनाव इस तरह हो सकता है। पहला चरण का चुनाव तीन अगस्त से नामांकन, सत्ताईस अगस्त को वोटिंग और उनतीस तीस अगस्त को काउंटिंग। दूसरे चरण का जो चुनाव है वो छः अगस्त से नामांकन, इकतीस अगस्त को वोटिंग और दो से तीन सितंबर को काउंटिंग। वहीं तीसरे चरण का पंचायत चुनाव 16 अगस्त से नामांकन, 10 सितंबर को वोटिंग और 12-13 सितंबर को काउंटिंग के तौर पर रखा गया है। बात की जाए तो चौथे चरण का पंचायत चुनाव 20 अगस्त से नामांकन और 14 सितंबर को वोटिंग के साथ 16 और 17 सितंबर को काउंटिंग के तौर पर रखा गया है। वहीं पाँचवें चरण का पंचायत चुनाव 1 सितंबर से नामांकन के लिए शुरू किया जाएगा। वहीं 24 सितंबर को वोटिंग और 26-27 सितंबर को काउंटिंग के लिए रखा जाएगा। छठे चरण का पंचायत चुनाव की जो नामांकन की शुरुआत होगी वो 6 सितंबर बताई जा रही है। इसके साथ ही 30 सितंबर को वोटिंग और 2 से 3 अक्टूबर को काउंटिंग के लिए रखा जाएगा। सातवें चरण का पंचायत चुनाव 13 सितंबर से नामांकन के लिए शुरुआत होगा और 8 अक्टूबर को वोटिंग की जाएगी। इसके साथ ही 10 और 11 अक्टूबर को काउंटिंग किया जाएगा। बात की जाए तो आठवें चरण का पंचायत चुनाव 24 सितंबर को नामांकन के रूप में शुरुआत किया जाएगा। वहीं 18 अक्टूबर को वोटिंग की प्रक्रिया जो है वो रखी जाएगी। 20 और 21 अक्टूबर को काउंटिंग किया जाएगा। नौवें चरण का पंचायत चुनाव के लिए नामांकन 29 सितंबर को होगा। वहीं 22 अक्टूबर को वोटिंग की जाएगी। 24 और 25 अक्टूबर को नौवें चरण के चुनाव का काउंटिंग किया जाएगा। दसवें चरण का पंचायत चुनाव के लिए नामांकन 4 अक्टूबर से होगा। 31 अक्टूबर को इसके लिए वोटिंग की जाएगी और 2 और 3 नवंबर को दसवें चरण के पंचायत चुनाव का काउंटिंग किया जाएगा। तो साफ तौर पर बिहार पंचायत चुनाव की जो तैयारियां की जा रही है और जो सूत्र बता रहे हैं उससे तीन अगस्त से नामांकन की प्रक्रिया जो है वो शुरू होगी और पूरा जो चुनाव होगा वो तीन नवंबर को समाप्त हो जाएगा।